ओम नमः शिवाय। मैं हूं astrologer km sinha और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दिसंबर और कन्या लगन, इस महीने कन्या लगन वाले जातकों पर यह पूरा ग्रहों का क्या प्रभाव होगा, आइए हम इस वीडियो में समझते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक बातें आप नोट कर लीजिए। जैसे इस महीने चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, जिसमें सबसे पहले शुक्र का राशि परिवर्तन ग्यारह दिसंबर को होगा। चौदह दिसंबर को सूर्य ग्रहण लगेगा, जो कि इस साल का अंतिम सूर्य ग्रहण है। इसके पश्चात सोलह दिसंबर को सूर्य की धनु संक्रांति होगी और तत्पश्चात सत्रह को बुध का राशि परिवर्तन होना है और चौबीस दिसंबर को मंगल का राशि परिवर्तन होगा। तो ये जो राशि परिवर्तन होगा, इस पर आपको कैसा आपके ऊपर इसका प्रभाव पड़ेगा, इसको राशि परिवर्तन के रिपोर्ट में हम समझेंगे। लेकिन यहाँ पर पूरा मंथ कैसा बीतेगा, एक एक भाव को हम चेक करेंगे। प्रथम भाव, द्वितीय भाव, तृतीय भाव, ऐसे करके पूरे बारह भाव का अध्ययन करेंगे और प्रत्येक ग्रह ग्रहों का अध्ययन करेंगे। सूर्य से लेकर हम पूरे राहु केतु तक के जितने भी ग्रह होते हैं उनका गोचरीय फल क्या होगा। तो ये गोचर का आपके ऊपर पचास प्रतिशत तो कम से कम ये असर यहाँ पर दिखने वाला है। इससे अधिक असर अगर आपको समझना है, एग्जैक्ट अगर आपको आपका प्रेडिक्शन समझना है तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप संख्या nine eight one eight three one eight three zero three पर आपको वन मंथ के लिए फ्री ट्रायल का रिक्वेस्ट डाल देना चाहिए, जिससे कि आपके पास आपका राशिफल आपके डेट ऑफ बर्थ, आपके टाइम ऑफ बर्थ, आपके प्लेस ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग आपको रेगुलर वे पे मिलता जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और क्या-क्या व्रत और त्यौहार इस महीने पड़ेंगे। तो सबसे पहले तीन दिसंबर को संकष्टी चतुर्थी पड़ेगा और संकष्टी चतुर्थी आपके लिए, उन लोगों के लिए ये व्रत ज़रूर करना चाहिए जो इस समय बहुत सारे संकट में पड़े हुए हैं। आ, किसी भी प्रकार का संकट हो, चाहे वो शारीरिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे वो मानसिक हो, आप किसी भी तरीके से परेशान हैं तो आपको संकष्टी चतुर्थी का आपको व्रत ज़रूर करना चाहिए, जो कि तीन दिसंबर को होगा। और सूर्य उदय से लेकर चंद्र उदय तक आपको यहाँ पर फास्टिंग करना चाहिए, व्रत करना चाहिए। और हनुमान जी के साथ साथ गणेश जी की भी आपको आराधना करना चाहिए, जिससे आपके सारे कष्ट हर लिए जाएंगे। और जो भगवान गणेश जी हैं और संकट मोचक हनुमान जी हैं, ये दोनों ही आप पर आशीर्वाद बनाए रखेंगे। तो संकष्टी चतुर्थी का व्रत तीन को पड़ने वाला है। इसके अलावा उत्पन्ना एकादशी आपकी पड़ेगी। उत्पन्ना एकादशी जो होगी वो 11 दिसंबर को होगा। और उत्पन्ना एकादशी में हुआ क्या था आप सभी लोगों को पता होगा, जिनको नहीं पता है वो इस चीज़ को समझ लीजिए। मूर नाम का एक राक्षस था और उस राक्षस को वध करने के लिए भगवान विष्णु ने एक अपना ही रूप अवतरित किया था और एक उनके शक्ति से देवी का जन्म हुआ था और उनका जन्म एकादशी के दिन हुआ था, इसीलिए इसको उत्पन्ना एकादशी कहा जाता है। और उत्पन्ना एकादशी के कारण ही, क्योंकि उस समय देवताओं पर बहुत ज़्यादा संकट आ रखा था, तो भगवान विष्णु की शक्ति के कारण देवताओं का संकट खत्म हुआ। तो जिनको एक तो संकष्टी चतुर्थी और एक आपके ऊपर कोई और प्रॉब्लम हो तो उसके लिए भी आपको उत्पन्ना एकादशी का भी व्रत 11 दिसंबर को करना चाहिए। 14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण करेगा, सूर्य ग्रहण पड़ने वाला, उस पर आपको क्या क्या करना चाहिए इसका अलग वीडियो प्रत्येक लगन वाले जातकों पर मैं इसको अपलोड करूंगा। फिलहाल हम स्टार्ट करते हैं आपके जो लगन है, यानी जो कन्या लगन आपका है, इस कन्या लगन पर प्रत्येक ग्रहों का क्या क्या प्रभाव होगा इसको हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं कन्या लगन में आपके लग्नेश बुध की क्या स्थिति बन रही है। तो बुध जो है आपकी कुंडली में एक तो दशमेश होता है और एक लग्नेश है, और खुद इस समय गोचर में पराक्रम के स्थान पर है, लेकिन सूर्य के साथ उपस्थित है, केतु के साथ उपस्थित है। तो बुध के बारे में एक बड़ी फेमस लाइन है ज्योतिषी में कि जिसके साथ रहता है उसी के तरीके से फल ये देना स्टार्ट कर देता है। तो यहाँ पर बुध एक अच्छा परिणाम नहीं देगा, मेहनत के भाव में चला गया तो काफ़ी मेहनत यहाँ पर कराएगा। और साथ में केतु भी वहाँ पर विराजमान है, सूर्य भी वहाँ पर विराजमान है, तो छोटे भाई बहनों को भी लगातार ये कष्ट देगा। जब तक केतु वहाँ पर विराजमान है तब तक आपके कॉन्फिडेंस में भी कमी लाएगा और साथ में आपके छोटे भाई बहनों को कष्ट दे सकता है या आपके छोटे भाई बहनों से आपको कुछ कष्ट हो, ऐसी चीज़ें लगी रहेंगी। जहाँ पर बुध बैठे हैं वहाँ से सातवीं दृष्टि धार्मिक यात्राओं पर पड़ रही है, तो धार्मिक यात्राएं हो सकती हैं। यहाँ पर धर्म के प्रति आपका जो ध्यान होगा वो आकर्षित होगा और धर्म धार्मिक यात्राएं आपके लिए सुखद भी रहने वाली हैं। लेकिन शुक्र का राशि परिवर्तन, बुध का राशि परिवर्तन सत्रह दिसंबर को होगा, जो कि तृतीय भाव से चेंज कर जाएंगे और तृतीय भाव से चेंज करके ये चतुर्थ भाव में आ जाएंगे। और जैसे ही तृतीय भाव से ये चतुर्थ भाव में आएंगे और अपने ही घर को सातवीं दृष्टि से देखेंगे तो नौकरी, व्यापार, इन सब चीज़ों में आपके लिए एक अच्छी चीज़ें सामने निकल के आएंगी। तो नौकरी व्यापार के क्षेत्र में आपको एक पॉजिटिव न्यूज़ यहाँ पर मिलेगा कि किसी बड़े डील होने से आपका कार्य या व्यवसाय बढ़ने की पूर्ण संभावना मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। और जिनको नौकरी नहीं मिल रही है और वो कन्या लगन है, उनको नौकरी यहाँ पर मिलेगा। अपने कॉन्फिडेंस को आप कम मत होने दीजिएगा, क्योंकि गोचर में कॉन्फिडेंस में कमी है। कुछ ग्रह यहाँ पर ऐसे बैठे हैं जो कॉन्फिडेंस में कमी देना, शरीर में आलस्य देना, ऐसा ये काम करेंगे। लेकिन आप लगातार मेहनत कीजिए, मेहनत से मत घबराइए और निश्चित रूप से आप यहाँ पर इस निगेटिव टाइम में भी आप अच्छा प्रयोग कर पाएंगे। बुध ओवरऑल आपको मिश्रित फल ही यहाँ पर देने वाला है। इसके बाद सूर्य की बात करते हैं। देखिए, सूर्य आपकी कुंडली में लगन से ही द्वादश है, खर्चों का मालिक है और खुद खर्च का मालिक होकर एक प्रकार से कहा जाए तो मारक प्लेनेट माना जाता है। और ये ट्वेल्थ हाउस का मालिक होकर छोटे भाई बहनों पर है और छोटे भाई बहनों पर ऑलरेडी संकट दिखाई दे रहा है। तो छोटे भाई बहनों का जो स्थान है वो बहुत बुरी तरीके से प्रभावित है। आपके कॉन्फिडेंस पे ये बैठा हुआ है, यानी आलस्य की अधिकता भी आपको यहाँ पर करेगा। आप कोई भी काम करेंगे उस काम में अभी सूर्यदेव सफलता के योग नहीं बना रहे हैं, लेकिन जैसे ही ये चौथे घर में चले जाएंगे, वहाँ पर जाते ही माता के स्वास्थ्य में कमी कर देंगे। यानी सूर्य का राशि परिवर्तन बिल्कुल भी अभी आपके लिए अच्छा नहीं होने वाला है। हालांकि देखिए, पापी ग्रह है, क्रूर ग्रह है और क्रूर ग्रह त्रिक तीसरे, एकादश और छठवें, आठवें और बारह, यानी त्रिक स्थान और त्रिकोण, ऊपर के जो दोनों त्रिकोण हैं उनमें तीसरे त्रिकोण और एकादश त्रिकोण, इन दोनों में ही ये अच्छा फल देते हैं। लेकिन आलस्य की अधिकता भी यहाँ पर देंगे और केतु के साथ ये कंजुगेट कर रहे हैं तो ये अच्छा परिणाम नहीं देंगे। और सूर्य ग्रहण जो होगा आपके लगन से चतुर्थ स्थान पर होगा, तो ये भी सूर्य ग्रहण आपके लिए अच्छा परिणाम देने के लिए सिद्ध नहीं होगा। ये गोचर में कम से कम ऐसा ये करेगा। अब हम बात करते हैं देवगुरु बृहस्पति की। तो देखिए, देवगुरु बृहस्पति अभी आपके लगन से पंचम में बैठे हैं और आपकी कुंडली के सुख स्थान के मालिक हैं, आपके कुंडली के शादी विवाह के मालिक हैं और खुद पंचम में जाकर बैठे हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि पंचमेश और सप्तमेश की युति हो रही है। मैं फिर से बता रहा हूँ, पंचम स्थान के मालिक की और सप्तम स्थान के मालिक की युति हो रही है। तो एक चीज़ तो कन्फर्म है कि ये जब ये काफ़ी टाइम तक शनि और बृहस्पति देव पंचम में ही रहेंगे, तो निश्चित रूप से आप ये मान के चल सकते हैं कि इस दौरान आपके प्रेम प्रसंग बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे और लंबे टाइम तक बढ़ेंगे। ऐसा नहीं है कि एक एक आध महीने में ख़त्म हो जाएगा, ये लंबे टाइम तक ये चलेगा। और प्रेम प्रसंग जिनके विवाह नहीं हो रहे थे उनके प्रेम विवाह होने का योग ये अभी से ही बनाना स्टार्ट कर दिया है। हालांकि जब सूर्य धनु में जाएंगे तो खरमास लग जाएगा जिसमें मांगलिक कार्य नहीं होंगे, लेकिन आपके शादी विवाह के योग यहाँ पर ज़रूर ये बना रहा है। इसके अलावा बृहस्पति की जो पंचम दृष्टि है भाग्य स्थान पे पड़ेगी और बृहस्पति की पंचम दृष्टि भाग्य में पड़ना भी अच्छा है, क्योंकि भाग्य स्थान पर जब देवगुरु बृहस्पति देखेंगे, अपने कारक भाव में बैठ के कारक भाव को देखेंगे तो धार्मिक यात्राएं बढ़ेंगी, धार्मिक यात्राएं बढ़ेंगी, छोटी मोटी यात्राएं हो सकती हैं, पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, पिता का सपोर्ट मिलेगा, अकस्मात शेयर सट्टा लॉटरी से आपको लाभान्वित भी ये करेंगे। ये इनकी जो सप्तम दृष्टि है, देवगुरु बृहस्पति की सप्तम दृष्टि कर्क राशि पे पड़ रही है और कर्क में आपको पता होगा देवगुरु बृहस्पति उच्च के हो जाया करते हैं। तो बृहस्पति की जो एकादश दृष्टि है, आपकी उच्च दृष्टि पड़ने के कारण इनकम के स्रोत उच्च हो जाएंगे। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, इनकम के स्रोत तो उच्च हो जाएंगे लेकिन शनि की भी दृष्टि पड़ रही है, तो वो शनि जिस भाव को देखते हैं, जिस भाव में बैठते हैं, उस भाव से रिलेटेड चीज़ों में डिले कर देते हैं। तो डिले होने के कारण यहाँ पर शनि और बृहस्पति का जो ये युति हो रहा है ये आपके लिए बहुत अच्छा साबित नहीं होगा। कन्या लगन में मंगल ग्रह आपके लगन से सप्तम स्थान पर बैठे हैं और मंगल ग्रह आपके लिए मारक हमेशा सिद्ध होते हैं। उसका रीज़न क्या है, क्योंकि ये आपके द्वितीयेश हैं और आपके द्वितीयेश सॉरी आपके तृतीयेश हैं और साथ में अष्टमेश हैं। तो तृतीय स्थान और अष्टम दोनों का मालिक होकर ये सप्तम स्थान पर विराजमान है, यानी मारक होकर, अति मारक होकर मारक स्थान पे विराजमान है। तो यहाँ पर मंगल देव आपके लिए केवल परेशानियाँ ही उत्पन्न करेंगे। इस पूरे महीने दिसंबर की बात किया जाए तो पार्टनरशिप में कुछ विवाद होने की संभावना रहेगी और साथ में दैनिक रोजगार के क्षेत्र में भी आपको कुछ परेशानियों के साथ काम करना होगा। इसके लिए आपको मेंटली प्रिपेयर रहना चाहिए। तो ये था पूरा आ, सारे ग्रहों का कन्या लगन पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब हम प्रत्येक भाव की बात करने जा रहे हैं। देखिए, लगन तो ऑलरेडी हम लोग ने बात कर लिया है, क्योंकि जितने भी गोचर की चीज़ों का अध्ययन किया गया है उसमें लगन को आधार मानकर एनालिसिस किया गया है। अब लगन के बाद हम द्वितीय भाव से स्टार्ट करते हैं। द्वितीय भाव पर आ, क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि द्वितीय भाव हम लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। धन का स्थान होता है, परिवार का स्थान होता है, वाणी का स्थान होता है, दाएं नेत्र का स्थान होता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भले इसको मारक की संज्ञा दी गई है, लेकिन ये अगर अगर आपको लाइफ में सफल होना है तो आपके पास धन होना चाहिए, परिवार का सुख होना चाहिए। तो यहाँ पर द्वितीय भाव में देखा जाएगा तो 11 दिसंबर से पहले पहले शुक्रदेव आप अपने ही घर में बैठे हुए हैं, मालव्य नाम का पंच महापुरुष योग का निर्माण किए हैं और इस कारण से यहाँ पर जो शुक्रदेव हैं आपके लिए अत्यंत योगकारक फल देने के लिए बाध्य हैं। साथ में इसका जो कारक है वो आपका लग्नेश है, भले ही तृतीय में है और चतुर्थ स्थान पे प्रवेश करेगा तो द्वितीय स्थान आपका अच्छा है। केवल द्वितीय स्थान पर जो मंगल की आठवीं दृष्टि पड़ रही है वो आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है और वो परेशानी 11 दिसंबर के बाद कुछ ज़्यादा ही हो जाएगा, क्योंकि शुक्र अपने घर से निकल के ये मंगल के घर में चला जाएगा और मंगल की दृष्टि द्वितीय स्थान पर पड़ेगी। तो कुछ कठिनाइयों का सामना आपको धन संबंधित और या परिवार में कुछ खराब माहौल भी उत्पन्न हो सकता है, वाद विवाद की स्थिति हो सकती है और आपको वाद विवाद वाली स्थिति से बचना चाहिए, पूर्ण तरीके से आपको बचना चाहिए। और यहाँ पर 11 दिसंबर के बाद स्थिति कुछ ज़्यादा ही निगेटिव हो सकती है। तृतीय भाव की बात करते हैं। देखिए, कन्या लगन में इस समय सबसे ज़्यादा तृतीय भाव परेशानी में पड़ा हुआ है। तृतीय भाव जो आपका पराक्रम का होता है, आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस का होता है, वो भाव अभी पूरे तरीके से ग्रसित हो रखा है, क्योंकि यहाँ पर जो सूर्य है, केतु है, बुध है, वो सभी एक जगह पर एकत्रित हो गए हैं और ऊपर से राहु की दृष्टि भी पड़ रही है। हालांकि ये कहा गया है पाप ग्रह पाप स्थान पर या तीसरे या ग्यारहवें त्रिकोण के साथ साथ त्रिक स्थान पर बली हो जाते हैं। तो यहाँ पर सूर्य का बैठना आपको आलस्य ज़रूर प्रदान करेगा और तृतीय स्थान यानी नेम फेम से रिलेटेड आपको कुछ ना कुछ परेशानियां यहाँ पर देखने को मिलेगा। आत्मविश्वास की कमी हो सकती है, लेकिन आपको किसी भी कंडीशन में अपना आत्मविश्वास नहीं खोना है, अपना विवेक नहीं खोना है और आपको विश्वास रखना है अपने ऊपर। और बुध की बुध का जो बीज मंत्र है उसको ज़रूर आपको लगातार करना चाहिए, जिससे कि पॉजिटिव रिजल्ट आपके पास हमेशा आता रहे। चतुर्थ स्थान की बात करते हैं। देखिए, कुंडली का जो चौथा स्थान होता है वो सुख का स्थान है। सुख नहीं है तो फिर लाइफ कुछ नहीं है। तो सुख का जो स्थान होता है पैसे से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सुख का स्थान। और सुख स्थान का जो कारक होता है वो चंद्रमा होता है। और सुख स्थान का जो आपकी कुंडली में जो मालिक है वो देवगुरु बृहस्पति हैं। तो देवगुरु बृहस्पति इस समय नीच के ज़रूर हैं, लेकिन अपना नीच भंग किए हैं, इसलिए सुख संपत्ति में वृद्धि होगा। भूमि, वाहन, मकान से संबंधित शुभ परिणाम आपको मिलेगा। और अगर आप कुछ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो सूर्य ग्रहण से पहले पहले तक आपको इन्वेस्टमेंट ज़रूर कर देना चाहिए, नहीं तो अगले साल जब सूर्य की मकर राशि में गोचर करेगा तब जाकर आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। पंचम भाव से रिलेटेड देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। देखिए, पंचम भाव में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि पंचम भाव का जो मालिक है शनि है, स्वगृही है, नीच के बृहस्पति के साथ है, जिस कारण से बृहस्पति का नीच भंग हुआ है। और यहाँ पर लव अफेयर आपके पंचम स्थान यानी लव अफेयर का जो स्थान है वो बहुत तेज़ी से और बहुत लंबे टाइम तक बढ़ेगा। और साथ में विद्यार्थी वर्गों के लिए भी अच्छा है, प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आपको सम्मिलित कराएगा। प्रतियोगी परीक्षाओं में आपको आशा अनुकूल परिणाम भी देने के लिए बाध्य करेगा। लेकिन यहाँ पर जो शनि की तीसरी दृष्टि जो मंगल पर पड़ रही है गोचर में, ये कुछ आपको परेशान ज़रूर कर सकता है, क्योंकि एक तो मंगल मारक प्लेनेट खुद बैठा हुआ है और दूसरा शनि की भी दृष्टि है मंगल पे, तो यहाँ पर सप्तम स्थान से संबंधित कुछ निगेटिव ये ज़रूर करेगा। छठवें भाव से संबंधित देखते हैं क्या परिणाम आ रहे हैं इस पूरे महीने दिसंबर में कन्या लगन वाले जातकों के लिए। तो छठवां घर किसका है? शनि देव का है। और शनि देव इस समय अपने राशि में है, मार्गी हो चुके हैं और नीच के सूर्य के नीच के गुरु के साथ पंचम स्थान पर बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ तो कंफर्म है कि जिनकी लीवर में प्रॉब्लम रहती है, लीवर के अंदर स्वेलिंग आ जाना, लीवर में लीवर से संबंधित प्रॉब्लम हो जाना, ये कन्या लगन में ज़रूर देखने को मिलेगा। और साथ में क्योंकि शनि इसका मालिक है, रोग का मालिक खुद पंचम में चला गया, लेकिन अपने घर में है, इसलिए बहुत ज़्यादा मुसीबत नहीं होगा। लेकिन इस समय मुकदमा मुकदमेबाजी से आपको बचना चाहिए, उसमें किसी भी प्रकार की सफलता के योग फिलहाल तो गोचर में नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर आपके लगन कुंडली में ऐसा योग है तो वहाँ पर उसका परिणाम कुछ और भी हो सकता है, लेकिन गोचर में ये अच्छा परिणाम नहीं देने वाला। सातवें घर की बात की जाए, इस कुंडली में तृतीय भाव भी बहुत ज़्यादा दूषित है और सातवां भाव भी दूषित है। तो सातवां भाव दूषित होने के कारण आपके जीवन साथी का सहयोग भी इस समय पूर्ण रूप से आपको नहीं मिलने वाला और दैनिक रोजगार में भी आपको कुछ ना कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन बार बार मैं बोल रहा हूँ, पराक्रम में कमी ज़रूर होगी, लेकिन अपने ऊपर विश्वास रखिए, पराक्रम को ख़त्म नहीं होने दीजिए, क्योंकि ये गोचर का परिणाम है, सभी लोगों पे एप्लीकेबल नहीं होगा, क्योंकि आपकी लगन कुंडली अलग हो सकती है लेकिन गोचर सभी का सेम रहेगा। तो 50% ये फल देगा, लेकिन आपको निराश होने की ज़रूरत नहीं है। आपको बुध का बीज मंत्र ज़रूर कीजिए जिससे कि आप लाभान्वित हों। अष्टम भाव की बात करते हैं। देखिए अष्टम भाव जो है वो मंगल का है, ऑब्स्टेकल का है, और मंगल इस समय सप्तम भाव में बैठे हैं, तो पत्नी से ऑब्स्टेकल हो जाएगा, पत्नी से रुकावट होगा। और मंगल का भी राशि परिवर्तन 24 दिसंबर को अष्टम में हो जाएगा। जब ये अष्टम में मंगल जाएंगे तो वहाँ पर एक और प्रॉब्लम देंगे, वाणी को उग्र कर देंगे। अभी तो जिस जगह बैठे हैं वहाँ से सप्तम स्थान को अष्टम दृष्टि से वाणी को देख रहे हैं, तो वाणी का उग्र होना, परिवार में खुशियों के वातावरण में कुछ ग्रहण लगा देना, ये मंगल यहाँ पर कर रहे हैं। तो अष्टम स्थान भी आपका यहाँ पर दूषित ज़रूर है। नवम स्थान की बात करते हैं। देखिए नवम स्थान पर राहु विराजमान है। अकस्मात शेयर, सट्टा, लॉटरी से आपको लाभान्वित कर सकते हैं, लेकिन लगन पर पांचवी दृष्टि से देख रहे हैं तो आप कंफ्यूज्ड हो सकते हैं। कंफ्यूजन आपके माइंड में ज़्यादा हो सकता है। इस कंफ्यूजन से आपको बचना चाहिए, क्योंकि ये जो राहु और राहु जो मित्र घर में ज़रूर बैठे हैं तो आपके भाग्य को बढ़ाएंगे, लेकिन आपको भ्रमित भी करने का काम ये कर सकते हैं। और राहु की जो सातवीं दृष्टि है वो पराक्रम स्थान पर है, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। और नवम दृष्टि आपके पंचम त्रिकोण में जाकर पड़ रही है, तो पंचम त्रिकोण को भी ये परेशानियों से युक्त कर देंगे। दशम स्थान, दशम भाव की बात करते हैं। देखिए दशम भाव का जो मालिक है वो बुध देव है, और बुध देव ऑलरेडी मैं बता चुका हूं कि या ये सत्रह दिसंबर को राशि परिवर्तन करेंगे। अभी लग्नेश पराक्रम में है, इसलिए मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। और इसके बाद सुख स्थान पे लग्नेश चल जाएंगे तो आपको सुखी भी करेंगे। और दशम स्थान से भी रिलेटेड कुछ कार्यों में प्रमोशन का होना, किसी जॉब में प्रमोशन का होना, या जिनको जॉब नहीं मिली है उनके जॉब के लगने की भी पूरी व्यवस्था रहेगी। और ये व्यवस्था सत्रह दिसंबर के बाद और ज़्यादा प्रबल हो जाएगी। एकादश स्थान की बात करते हैं। देखिए एकादश स्थान जो है वो इनकम का है। ऑलरेडी डिस्कशन किया जा चुका है कि इस पे एक तो सूर्य शनि की सातवीं दृष्टि, बृहस्पति की सातवीं दृष्टि पड़ रही है और बृहस्पति की उच्च दृष्टि पड़ रही है, जहां पर बृहस्पति आपके लिए योगकारक हैं, आपके लिए एक अच्छा परिणाम देने वाले हैं। सुख स्थान के मालिक इनकम पर उच्च दृष्टि डाल रहे हैं तो इनकम निश्चित रूप से बढ़ेगा। आय के नए साधन अगर आप तलाश रहे हैं तो उसमें आपको सफलता मिलेगी। और द्वादश स्थान से देखा जाए तो द्वादश स्थान का जो मालिक है वो यहाँ पर सूर्य देव हैं और सूर्य देव की उपस्थिति आपके तीसरे त्रिकोण में है, तो तीसरे त्रिकोण में सूर्य थोड़ा आलस्य ज़रूर आपको देते हैं, पराक्रम में कमी करते हैं। और गोचर में 16 दिसंबर को जब इसका राशि परिवर्तन होगा तो ये आपके भूमि वाहन मकान में भी सूर्य देव के कारण कुछ ना कुछ परेशानियां उत्पन्न हो सकती है। इसलिए द्वादश स्थान से भी संबंधित बहुत अच्छे परिणाम मैं नहीं देख पा रहा हूं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें तो ज़रूर हैं कन्या लगन में जो आपके लिए बहुत अच्छी बन कर आ रही है। एक तो आपका लग्नेश पराक्रम के साथ साथ सुख स्थान पर आ जाएगा और दूसरा जो आपका सुखेश है वो पंचम स्थान पर बैठकर एकादश स्थान को देखेगा तो भी आपको लाभान्वित करेगा। तो कुछ मेहनत करने की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। और जाते जाते एक बार पुनः मैं बोल रहा हूँ कि आप अपना कॉन्फिडेंस लूज़ मत कीजिएगा। तो ये था पूरा कन्या लगन वाले जातकों के लिए प्रत्येक भाव का और प्रत्येक ग्रह का इस माह दिसंबर में आपका कैसा परिणाम रहेगा, इसको ज़रूर आप चेक कीजिएगा। और अगर आपको इस वीडियो में कुछ कंफ्यूजन लगे तो आप यहाँ पर अपनी प्रतिक्रियाएं कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। और साथ में जिनको दैनिक राशिफल, मासिक राशिफल, साप्ताहिक राशिफल या किसी भी प्रकार के राशि परिवर्तन का फ्री रिपोर्ट चाहिए जो कि वन मंथ के लिए ट्रायल के लिए आप एक्टिवेट करवा सकते हैं, तो आपको इसको ज़रूर एक्टिवेट करने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर nine eight one eight three one eight three zero three पर इसका फ्री ट्रायल का रिक्वेस्ट डाल देना चाहिए। तो अभी के लिए इतना ही। मैं हूं astrologer km sinha। ओम नमः।